हेलो दोस्तों, रश्मी के दुनिया में आपका स्वागत है आज के इस वीडियो में हम आपको तमिल नाडो की सिटी कोयम बटूर में बने आदियोगी स्टैचू के बारे में कुछ इंटरस्टिंग इंफरमेशन बताने वाले है इस स्टैचू का निर्माण सद्गुरू ने करवाया था नमबर वन, शिपजी की धर तक बनी इस प्रतिमा का नाम गिनीज वर्ल रिकॉर्ड्स में दर्ज है इट इस लाज़ेस बस कल्प्चर इन दो वर्ल्ड नमबर टू, 500 टन स्टील से तयार की गई भगवान शिपट की प्रतिमा 112 फीट उची, 150 फीट लंबी और 25 फीट चौड़ी है नमबर त्री, आदियोगी की गले में दुनिया की सबसे बड़ी रुदराक्ष की माला है इस माला में 1,08 रुदराक्ष लगे हुए है नमबर फूर, यही रुदराक्ष हर महाशिवरात्री की रात में भगतो को दिये जाते हैं और आदियोगी को नई माला पहनाई जाती है नमबर फाइव, आदियोगी की मूर्ती में रुदराक्ष की माला के अलावा अर्दिचंद्र, एक नीम का पत्ता, एक डमरू, धनुष, कुलहाडी और एक घंटी मौजूद है नमबर शिक्स, प्रतिमा की चारो ओत, 612 त्रिशूर लगे हुए हैं, भगत उन पर काला कपड़ा बांद कर उन्हें भीट करते हैं नमबर सैगन, हर आमावस्या को यहां मौजूद योगेश्वर लिंग पर पारंपरिक चढ़ावा चढ़ाते हैं और भगतों में प्रसादम बाटा जाता है नमबर एट, वीकेंड, पुर्णिमा, आमावस्या और इंपोर्टन डेज में यहां पर लेजर शो भी होता है इसी योगेश्वर लिंग पर दक्षिन की चार भाशाएं तमिल, तेलिगू, कन्नड और मल्यालम में शंबो मंत्र अंकित किये गए हैं पर मोर सच इंट्रस्टिं इंपर्मेटिव विडियो प्लीज की चानल रश्मी की दुनिया और दोंट फोगेट टो लाइक शेर और सब्सक्राइब थैंक यू सो मुच एवर्योन फो वाचिं इस वीडियो